साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि हमने DBT JRF की तैयारी स्टार्ट कर दी है, उसी के क्रम में हमने लास्ट वीडियो में हमने एंजाइम्स को समझा था, जो कि आपके बायोटेक्नोलॉजी का जब आप प्रोसेस करते हैं तो उसमें कौन-कौन से एंजाइम्स की आवश्यकता होती है। तो उसी क्रम में हमने न्यूक्लियस को बहुत अच्छे से समझ लिया था। उसमें अभी हमारा न्यूक्लियस के बारे में हमने एंडो एक्सो के बारे में चर्चा कर लिया था और उसमें एक पार्ट जो आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस बचा है उसको हम लास्ट में जाके कवर करेंगे डिटेल में। तो अब हम दूसरे एंजाइम्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जो कि आपका सेकंड एंजाइम जिसके बारे में आपने डीएनए जब आप रेप्लिकेशन पढ़ते हैं या आपने रिपेयर सिस्टम पढ़ा होगा तो वहां पे आपने बहुत बार नाम सुना होगा DNA ligase, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर वीडियो जो है वो आपका DNA ligase के बारे में रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और काफी क्वेश्चंस इससे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अब हम इसको यहाँ पे बहुत ही डिटेल में समझते हैं और अपनी कॉपी में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बोलूंगा उसको आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं लाइगेज के बारे में लिखा हुआ है कि लाइगेज का मतलब होता है कि जोड़ना, ठीक है। लाइगेज का मतलब होता है जोड़ना, यानी कि जो आपका लाइगेज एंजाइम होता है किसी चीज को लाइगेट करना यानी जोड़ना, तो यानी कि जो आपका एंजाइम होगा वो आपका लाइगेज होगा। एंजाइम करता है facilitate the joining of the DNA strand together by catalysing the formation of a phosphodiester bond in the double helix. यानी कि जो अभी न्यूक्लियस ने काम किया, न्यूक्लियस का काम क्या था, उसने फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ा। यहां पर जो लाइगेज है वो क्या कर रहा है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को क्या कर रहा है, जोड़ रहा है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपने किसी चीज को ठीक करने के लिए किसी चीज को तोड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है उसको पूरी तरीके से फंक्शनल लाने के लिए उस चीज को आपको जोड़ना भी करेगा, जोड़ना भी पड़ेगा। यानी कि आपने सबसे पहले उसको तोड़ा, लेकिन तोड़ तो दिया, लेकिन अब उसके बाद आपको क्या करना होगा, जोड़ना होगा। यही तो कहानी है भाई, क्योंकि किसी चीज की अगर आइडेंटिटी को अगर आपने ब्रेक किया है उसको तोड़ने के लिए, तो जब आप उस चीजों को रेक्टिफाई कर लोगे तो आपको उसे जोड़ना भी पड़ेगा। बस आप बहुत ही साधारण भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ। तो तोड़ा हमने न्यूक्लियस की मदद से और जोड़ हम किसकी वजह से रहे हैं, लाइगेज की वजह से रहे हैं, ठीक है। अब बॉन्ड वही रहेगा, जो बॉन्ड हमने न्यूक्लियस से तोड़ा था वही बॉन्ड हम यहाँ पे लाके जोड़ेंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, बस एक चीज जीवन में हमेशा याद रखिएगा जिससे आपको लाइगेज बहुत ही अच्छे तरीके से याद रहेगा। और अब आप बड़े भी हो गए हैं तो कोई छोटे बच्चे भी नहीं हैं, तो इस चीजों को बहुत अच्छे से समझ भी सकते हैं। चाहे अगर आपसे कोई भी चीज हो, चाहे वो आपका कोई रिलेशन हो, ठीक है, अगर मैं उसको साफ शब्दों में कहूँ रिलेशन कहूँ या आपकी फ्रेंडशिप कह लूँ, ठीक है, या कोई भी चीज को अगर आप देख लीजिए तो उसको जो होता है ना, किसी भी चीज को ब्रेक करना बहुत आसान होता है, ठीक है, लेकिन उसको जोड़ना जो होता है वो काफी मुश्किल होता है। यानी कि जब आप किसी से फ्रेंडशिप करते हैं तो आप एक पूरा अपना टाइम देते हैं, ठीक है, उसमें इन्वेस्ट करते हैं, उसकी अच्छी चीजों को सोचते हैं, उसके अगर कोई बुरा दौर होता है तो उसकी सहायता करते हैं या उसके सुख दुख में साथ में रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से किसी आप जब कभी अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम लेते हैं तो ऐसा नहीं होता किसी आप रैंडमली किसी व्यक्ति का नाम ले लेते हैं। बेस्ट फ्रेंड आपका वही होता है कि जिसके साथ आपने एक लंबा समय गुजारा होगा, ठीक है। इस बात से तो सहमत ही हो गए।
तो उसी तरीके से जब आप किसी चीज को जोड़ते हैं तो उसमें आपकी एनर्जी लगती है, आपका एक टाइम लगता है। तो उसी तरीके से जब आपने जोड़ने का काम आपको करना होगा तो आपका जो लाइगेज है उसको एनर्जी चाहिए, यानी कि वो आपका क्या है बेटा, एटीपी डिपेंडेंट एंजाइम है, याद रखिएगा। और किसी चीज को तोड़ना होगा ना एक सेकंड में, आपकी कोई भी एक गलत एक्टिविटी की वजह से आपका रिलेशन, आपकी फ्रेंडशिप एक झटके में आपकी टूट सकती है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा, तोड़ना बहुत आसान होता है लेकिन जोड़ना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। तो ये फिलॉसफी के साथ आप इन चीजों को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो तोड़ तो हमने बहुत आसानी से लिया लाइगेज न्यूक्लियस को। अगर आप न्यूक्लियस में जाएंगे तो वहां पे अभी हमारी कोई एटीपी की खर्च नहीं हो रहा था। एक आध केस एक्सेप्शन होता है जब हम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस आपको पढ़ाएंगे तो वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा, बट मोटे तौर पे आपको तोड़ते समय कोई भी एनर्जी आपको नहीं देनी पड़ी, लेकिन जब आप जोड़ रहे हैं तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। तो यानी कि मैं क्या कहूंगा, लाइगेज जो है आप इस फिगर के माध्यम से आप देख सकते हैं, जब इसने एटीपी से जब आपने लाइगेज जो है वो जोड़ रहा है तो या तो ये एटीपी यूज करता है या एनएडी प्लस यूज करता है। तो हालांकि इसकी भी चर्चा मैं आपको अभी बता दूंगा। और इतनी ज्यादा एनर्जी आपकी खर्च होती है कि आपका एटीपी मॉलिक्यूल जो होता है वो सीधा एएमपी में कन्वर्ट होता है। याद रखिएगा, एटीपी क्या है बेटा, आपका एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है। फिर क्या आता है, जब ये ब्रेक होता है तो मोस्टली आपको एडीपी देखने को मिलता है, डाइफॉस्फेट, और जब ये भी टूटता है तब आपको एएमपी देखने को मिलता है। तो यानी कि एटीपी से सीधा एएमपी बना है, यानी कि इसको बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है। और इस पूरे प्रोसेस में एक आपका पायरोफॉस्फेट रिलीज होता है। तो ये बहुत ही की फैक्टर है जो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि बैक्टीरियल डीएनए लाइगेज जो होता है, जिसको हम ई कोलाई से आइसोलेट करते हैं, वो hydrolysis of NAD as their energy source, यानी कि वो जब डीएनए को रिपेयर करेगा, जो बैक्टीरिया का मॉलिक्यूल होता है वो एनर्जी के तौर पे एनएडी का इस्तेमाल करेगा। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। तो बैक्टीरिया के केस में आप याद रखेंगे वो एनएडी से एनर्जी लेता है, और जबकि एटीपी से कौन एनर्जी लेता है, जो कि बैक्टीरियोफाज जो होता है, जो कि आपका एक बहुत ही कॉमन, जब आप डीएनए रिपेयर सिस्टम पढ़ते हैं तो आपका टी फोर डीएनए लाइगेज होता है जो बहुत ही कॉमनली यूज किया जाता है। और या तो मैं कह दूं यूकैरियोट, यानी कि अगर हमारी बात की जाएगी हमारे सिस्टम में एटीपी यूज होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके अलावा जो आपका बैक्टीरियोफाज टी फोर होता है वो क्या करता है, वो एटीपी लेता है, और एनएडी जो होता है ये आपका बैक्टीरिया के केस में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं आएगी, आसानी के साथ आप यहाँ पे कर लोगे। इसके बाद द फाइव प्राइम फॉस्फेट जो ग्रुप होता है एक चैन का मे का कोवेलेंट लिंकेज बनाता है with the three prime OH group of adjacent chain, जो कि आप फिगर में देख सकते हैं। यहाँ पे आपका फाइव, फाइव प्राइम, अ, यहाँ पे आपका फॉस्फेट ग्रुप जो आपका ये लगा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे OH ग्रुप लगा है, तो ये सब आपस में मिल जाते हैं, जिससे आपका एक क्या बन जाता है, कोवेलेंट का लिंकेज जो होता है वो आपका फॉर्मेशन होता है। टी फोर डीएनए लाइगेज जो होता है वो यूज किया जाता है तो डीएनए मॉलिक्यूल को ज्वाइन करने के लिए हैविंग कोहेसिव एंड या ब्लंट एंड। हालांकि ये जब आप पढ़ेंगे, जो कि मैंने अभी आपको बोल रखा है लास्ट लेक्चर में, कोहेसिव और आप ये ब्लंट एंड की जब बात होगी तो मैं उसको बाद में समझाऊंगा।
ठीक है, बट जो आपका स्टिकी या कोहेसिव एंड होता है उनको भी जोड़ने के लिए मुझे डीएनए लाइगेज चाहिए होता है। और अगर ब्लंट एंड मेरा बनता है, अगर मैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करता हूं तो भी मुझे जोड़ने के लिए दोनों ही केस में मुझे क्या चाहिए, मुझे लाइगेज चाहिए। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गई होगी बात। इसके बाद जो आपका ई कोलाई डीएनए लाइगेज होता है is used to join a gap between the two nucleotide in one strand of the DNA molecule. तो जब आपने रिपेयर सिस्टम पढ़ा होगा तो वहां पे जब आपके गैप बनते हैं उसको भी जोड़ने का काम क्या करता है, लाइगेज करता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज था जिसको आपको हमेशा याद रखना होगा। तो एग्जाम में क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे तो उसमें सबसे पहला फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को जोड़ेगा कौन। अगर मैं इसको दूसरे कलम से हाईलाइट कर देता हूं कि जो आपकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके डराइव होंगे, तो सबसे पहले ये क्या करता है बेटा, ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को जोड़ता है। इसके बाद एनर्जी की बात की जाएगी तो ये आपका एटीपी डिपेंडेंट है, जोड़ना, आ, जोड़ना मुश्किल है, तोड़ना आसान है, ये वाली कहानी से हम याद रखेंगे। अब जोड़ने के लिए एनर्जी कहाँ से आएगी, एटीपी से आएगी या एनएडी से आएगी। एटीपी कौन यूज करेगा, अगर यूकैरियोटिक सिस्टम होगा या बैक्टीरियोफाज होगा तो वो एटीपी यूज करेगा, और अगर आपका बैक्टीरिया होगा तो वो क्या करेगा, एनएडी प्लस को क्या करेगा, वो आपका यूज करेगा। ठीक है, यहां तक आपको कोई समस्या नहीं आएगी। फिर इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूं और आपकी कहानी अगर मैं और आपको बताना चाहूं तो टी फोर डीएनए लाइगेज जो होता है वो आपका मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है, इसको हम याद रखेंगे। बाकी ओवरऑल एक कोवेलेंट लिंकेज यहाँ पे बन जाता है, फास्फोडाइस्टर बन जाता है, और फिर चाहे स्टिकी एंड की बात हो या कोहेसिव एंड की बात हो, दोनों ही केस में आपका लाइगेज काम करेगा। और ई, ई कोलाई का जो लाइगेज होता है वो गैप को फिल करने का भी काम करना है, करता है। जब आप डीएनए स्ट्रैंड में वहां पे जब आप पढ़ते हैं तो वहां पे गैप वगैरह क्रिएट होते हैं, उसको भी जोड़ने का काम जो होता है वो आपका क्या करता है, डीएनए लाइगेज करता है। तो ये बात आप याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ तक कहानी आपको समझ में आ गई है। बाकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है कि ये आपका फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को बनाता है। अब थोड़ा सा मैं आगे बढ़ जाता हूं इस फिगर में जो कि आपका टी ए ब्राउन का मैंने उठाया है, यहाँ पर भी केवल दो बातें बताई गई हैं कि the two reaction catalyse by the DNA ligase जो होता है वो दो रिएक्शन कैटालाइज करता है, रिपेयर ऑफ ए डिसकंटिन्यूटी या missing phosphodiester bond in one strand of a double strand molecule, या तो कहीं पर डिसकंटिन्यूटी होगी, यानी कि आप इसको दूसरे शब्दों में आप इसको गैप बोल सकते हो, तो गैप को फिल करने के लिए मेरा लाइगेज आएगा, और या तो किसी दो मॉलिक्यूल को जब हमको जोड़ना होगा उसके लिए मैं लाइगेज का उपयोग करूंगा। तो बहुत ही आसान तरीके से आपको याद रखना है, जो कि फिगर के माध्यम से भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे लंबा चौड़ा गैप था उसको जोड़ दिया, सॉरी लंबा चौड़ा दोनों अलग-अलग मॉलिक्यूल थे, डीएनए का एक स्ट्रैंड आपका ये था, एक स्ट्रैंड ये था, इन दोनों को मैंने जोड़ा तो मुझे लाइगेज चाहिए था। और इस पर्टिकुलर अगर आप फिगर में देखेंगे तो आपका यहाँ पे एक फास्फोडाइस्टर बॉन्ड का केवल मिसिंग था, तो डिसकंटिन्यूटी हम इसको बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। तो इसको भी जोड़ने का काम मेरा किसने किया, लाइगेज ने किया। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूं। तो जो लाइगेज होते हैं ये तो आपके या तो एटीपी डिपेंडेंट होंगे या एनएडी डिपेंडेंट होंगे, इस बात को हमने यहाँ पे समझ लिया है। इसके बाद एक और चीज याद रखिएगा, जो आपका ई कोलाई का डीएनए लाइगेज होता है, जो कि हम बैक्टीरिया की बात करते हैं, उसका कोफैक्टर क्या होता है।
ठीक है, कोफैक्टर और एक्टिवेटर, यानी कि जो कोफैक्टर होता है बेटा वो आपका एन ए डी प्लस होता है और जो आपके एक्टिवेटर होता है वो आपका मैग्नीशियम होता है। तो याद रखिएगा मैग्नीशियम ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। अगर आप इसको याद करना चाहोगे तो जो डीएनए आपका पॉलीमरेज होता है वो भी आपका मैग्नीशियम डिपेंडेंट होता है। इसके अलावा हेक्सोकाइनेज जो आप ग्लाइकोलिसिस में पढ़ते हैं वो भी आपका मैग्नीशियम डिपेंडेंट होता है। और इसके अलावा आपने मैग्नीशियम कहाँ कहाँ पढ़ा है उसको अपनी कॉपी में नोट डाउन करिएगा। उसी तरीके की जो आपका टी फोर डीएनए लाइगेज होता है बेटा, ये भी आपका जो कोफैक्टर इसका होता है वो आपका एटीपी होता है, जो कि हमने समझ लिया है, और एक्टिवेटर जो होगा वो आपका मैग्नीशियम होगा। तो यहां तक आपको नहीं कोई समस्या आएगी। बस एक पॉइंट आपको और याद रखना है, इसके बियॉन्ड बहुत ज्यादा क्वेश्चन लाइगेज से नहीं बनते हैं। High concentration of monovalent cation जैसे आपका सोडियम और पोटेशियम जो होते हैं वो इनहिबिट करते हैं activity of the T four DNA ligase. तो ये आपका एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है, यानी कि मैग्नीशियम जो होता है वो इसका एक्टिवेटर होता है, लेकिन पॉजिटिव चार्ज तो सोडियम और पोटेशियम के पास भी है, लेकिन ये आपके मोनोवैलेंट हैं, यानी कि सिंगल पॉजिटिव चार्ज कह सकते हो। तो यानी कि सोडियम और पोटेशियम जो होते हैं वो इसकी एक्टिविटी को क्या करते हैं बेटा, इनहिबिट करते हैं, और मैग्नीशियम जो होता है वो इसका एक्टिवेटर होता है। तो बस यहाँ तक क्वेश्चन आपके बनेंगे। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ और एंजाइम्स को डिस्कस करेंगे। तो छोटे से पार्ट में हमने लाइगेज को समझ लिया है और बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। चार पांच ही बहुत इंपॉर्टेंट बातें थी जो मैंने आपके साथ साझा कर दिया है और आशा है कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। अगर नहीं समझ में आई होंगी तो आप उसको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और DBT JRF के जो वीडियोस अवेलेबल हैं उनको जरूर देखते रहिए। ठीक है, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, किसी चीज का वेट मत करिए। अप्रैल में आपका DBT JRF exam schedule होगा, तो समय आपके पास कम है, कार्य ज्यादा है, तो इसी तरीके से काम करते रहिए जोश के साथ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.